Hello friends, once again welcome in MarketMenia YouTube channel. मैं हूं Vivek Dutta. दोस्तों, लास्ट वीडियो में हम कैनिकलाइजेशन के बारे में बात किए थे कि कैनिकलाइजेशन होता क्या है और हमें कहाँ यूज़ करना चाहिए और इसका क्या इम्पोर्टेंस है। तो होपफुली आपने वीडियो देखा होगा और आपने वीडियो को लाइक किया होगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब किया होगा। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको पता है कि ये एक सीरीज है और इसके थ्रू हम बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करने वाले हैं। तो दोस्तों, आज जो हम बात करने वाले हैं वो top five most important on page SEO factors के बारे में बात करने वाले हैं, जिस पे आपको ज़्यादा अटेंशन पे करना है। तो चलिए देखते हैं टॉप फाइव मोस्ट इंपोर्टेंट कौन से फैक्टर हैं जिस पे आपको ज़्यादा ध्यान देना है और जिसके थ्रू आप अपने वेबसाइट को जल्द से जल्द ऑप्टिमाइज करके रैंकिंग में लेके आ सकते हैं। तो दोस्तों, फर्स्ट जो हमारा पॉइंट है वो है रिस्पॉन्सिव वेबसाइट। आपका वेबसाइट रिस्पॉन्सिव होना चाहिए, Mobile responsive होना चाहिए, ठीक है, जिससे कि हर डिवाइस में आपकी जो साइट है वो ईजिली एक्सेसिबल हो। क्योंकि आपको पता है आज के डेट में हम मोबाइल फर्स्ट की बात करते हैं और जैसा कि आपको पता है कि Google ने भी बोला है कि अगर आपकी वेबसाइट मोबाइल में अच्छे तरीके से विजिबल होगा तो आपकी रैंकिंग को ये इफेक्ट करेगा, आपकी रैंकिंग इंप्रूव होगी, आपकी कोई पेनल्टी नहीं मिलेगी। तो मेक श्योर कि आपकी वेबसाइट जो है वो मोबाइल फ्रेंडली होना चाहिए, रिस्पॉन्सिव होना चाहिए, हर डिवाइस में ईजिली एक्सेसिबल होना चाहिए। क्योंकि आपको पता है कि आजकल लोग मैक्सिमम से मैक्सिमम जो लोग हैं वो मोबाइल पे ही सबसे ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं और आने वाले टाइम में ये और ज़्यादा बढ़ने वाला है। तो मेक श्योर वेबसाइट जो है आपका रिस्पॉन्सिव हो। सेकंड जो पॉइंट है वो हमारा है Website speed, साइट का स्पीड, कि आपकी वेबसाइट जितनी ज़्यादा अच्छी होगी आपके लिए उतना ज़्यादा अच्छा होगा। क्योंकि आज के डेट में आपको पता है कि लोगों के पास पेशेंस की बहुत कमी होती है, ठीक है। लोग यूआरएल टाइप करते हैं और चाहते हैं कि फटाक से वो एंटर करें और वेबसाइट लोड हो जाए पूरा, पूरा प्रॉपर। तो अगर आपकी वेबसाइट तीन सेकेंड से ज़्यादा टाइम लेती है लोड होने में तो 40% जो विजिटर्स हैं वो वहीं से चले जाते हैं, ठीक है। और ये आपके रैंकिंग को भी अफेक्ट करता है, आपकी रैंकिंग भी इससे डाउन जाती है। तो आप अपने वेबसाइट को ऑप्टिमाइज़ कीजिए, ठीक है, और कोशिश कीजिए कि कम से कम टाइम में आपकी वेबसाइट लोड हो। तो दोस्तों, तीसरा जो पॉइंट है हमारा वो है Keyword, ठीक है। तो Keyword को हमें कैसे यूज़ करना चाहिए और कहाँ पे यूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों, आप सबसे पहले Keyword आइडेंटिफाई करो। जैसा कि प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि Keyword के टाइप्स कौन कौन से होते हैं, उसके इंटेंट कौन से होते हैं। तो आप अपने इंटेंट के हिसाब से Keyword पहले फाइनल करो, ठीक है। फिर वहां से प्राइमरी और सेकेंडरी Keyword आइडेंटिफाई करो कि कौन सा आपका प्राइमरी Keyword है, ठीक है। देन आप कोशिश करो कि Keyword आपका सबसे पहले टाइटल में यूज हो, ठीक है, जिससे कि अगर कोई भी सर्च इंजन का क्रॉलर आपके वेबसाइट पे आता है, ठीक है, जैसे ही रीड करता है तो उसको as soon as possible keyword मिल जाए और वो आइडेंटिफाई कर ले कि आपकी जो पेजेस है या वेबसाइट है या आर्टिकल है या ब्लॉग है, जो भी है वो किस Keyword पे बनी हुई है, उसके अकॉर्डिंग वो उसको इंडेक्स कर ले अपने डेटाबेस में। देन आता है बहुत सारी है कि आप यूआरएल्स में Keyword को यूज़ कर सकते हो, फिर सेकेंडरी टाइटल में यूज़ कर सकते हो, हेडिंग के अंदर हेडिंग जैसे मल्टीपल हेडिंग होते हैं, एच वन होता है, एच टू होता है, एच थ्री होता है, तो मल्टीपल हेडिंग्स में आप अपने Keyword को यूज़ कर सकते हो, ठीक है। कंटेंट में आप Keyword को यूज़ कर सकते हो, अलग अलग सिनोनिम्स यूज़ कर सकते हो। तो अगर आप अपने Keyword को हेडिंग टैग में यूज़ कर लेते हो, टाइटल में मेन जो टाइटल है आपका उसमें यूज़ कर लेते हो और क्रॉलर आता है और उसको मिली सेकेंड्स के अंदर वो चीज़ मिल जाता है, तो ये सर्च इंजन के लिए गुड साइन होता है, ठीक है, कि वो बहुत जल्दी आपके साइट को इंडेक्स करके वापस चला जाता है, जिससे आपकी रैंकिंग इफेक्ट होती है और रैंकिंग इंक्रीज होती है, ठीक है। इसमें आपको काफ़ी मदद मिलती है रैंकिंग को इंक्रीज करने में। तो ये जो आज मैं आपको बता रहा हूँ ये top five most important ranking factors हैं, ठीक है, जो मैं आपको आज बता रहा हूँ। तो इसमें तीन मैंने आपको बता दिया। तो फोर्थ पॉइंट जो हमारा है वो है इंटरलिंकिंग। आप अपने वेबसाइट में इंटरलिंकिंग कीजिए, मतलब एक पेज से दूसरे पेज को इंटरलिंक कीजिए। अब ऐसा नहीं है कि हम किसी भी आर्टिकल से किसी भी इरेलीवेंट आर्टिकल को कनेक्ट कर दें, बिल्कुल ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। आपको क्या करना है कि आपके वेबसाइट पे जो रिलेवेंट पेज हैं, जैसे सपोज आपका एक पेज मान लेते हैं, फॉर एन एग्जांपल आपका एक SEO से रिलेटेड पेज है आपके वेबसाइट पे, ठीक है, तो उसमें हमने SEO के टाइप्स बता रखे हैं उस पेज के अंदर के SEO के दो टाइप्स होते हैं जी, एक On Page SEO होता है, एक ऑफ पेज SEO होता है। तो ऑन पेज और ऑफ पेज SEO का जो आपका साइट पे दूसरा पेज होगा तो आप ऑन पेज से ऑन पेज को लिंक कर सकते हैं और ऑफ पेज से ऑफ पेज को लिंक कर सकते हैं। मतलब जो आप लिंक करेंगे वो रिलेवेंट पेज पे जाना चाहिए, जिस Keyword से आप लिंक कर रहे हो वो Keyword से रिलेटेड ही दूसरा पेज होना चाहिए, इरिलेवेंट पेज को आपको लिंक नहीं करना है। तो इससे क्या होता है कि आपकी जो पेज की जो जूस है, लिंक जूस जो है, वो आपके दूसरे पेज पे भी ट्रांसफ़र होता है और आपकी वो रैंकिंग में काफ़ी बेनिफिट देता है। और दूसरा आपको इंटरनल एक लिंक मिल गया एक पेज से दूसरे पेज पे जाने में। और इसका तीसरा बेनिफिट क्या है कि क्रॉलर जब आपके साइट पे आया तो एक पेज पे जैसे वो लैंड किया तो वहाँ से वो अलग अलग लिंक के थ्रू मल्टीपल पेजेस को क्रॉल कर गया एक बार में। एंड इसके अलावा जो रीडर आपके साइट पे आया हुआ है उस पेज पे, वो उस पेज को रीड कर रहा है, ठीक है, तो उसको भी आपके वेबसाइट पे जो न्यू कंटेंट है उसको डिस्कवर करने में आसानी होगी। वो आपके एक पेज से ही दूसरे पेज पे जाके आपके अगले आर्टिकल को भी रीड कर सकता है। तो यहाँ पे आपको टाइम ऑफ स्पेंड जो है यूजर का वो भी बढ़ेगा, टाइम ऑन साइट बढ़ेगा, आपकी वेबसाइट की इंगेजमेंट बढ़ेगी और ये आपको हेल्प करेगा रैंकिंग में इम्प्रूव करने के लिए। तो फिफ्थ जो पॉइंट है वो हमारा है length of content. आपका जो पेज का जो लेंथ है वो लॉन्ग होना चाहिए और इन डेप्थ होना चाहिए एज पॉसिबल, ठीक है। इससे क्या होता है कि आपको SEO में मदद मिलती है, ठीक है। जितना लंबा आपका कंटेंट होगा और इन डेप्थ होगा तो वो SEO में बेनिफिट करता है आपको। यूजर आते हैं आपके साइट पे, ठीक है, और कंटेंट अगर लंबा है और इन डेप्थ है, रिलेवेंट कंटेंट है, यूनिक कंटेंट है और इंगेजिंग कंटेंट है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हम कुछ भी डाल के बहुत लंबा आर्टिकल को बना देंगे तो यूजर आएंगे उसको मज़ा नहीं आएगा, वो वहीं से बाउंस बैक कर जाएगा। तो आपको कंटेंट किसी भी निश पे अगर आप पेज बना रहे हैं, ठीक है, तो आप पहले उस निश पे रिसर्च कीजिए अच्छे से, ठीक है। उसके बाद उस पर in depth content, long content, in depth, relevant और यूनिक कंटेंट बनाइए, जिससे कि यूजर आपके साइट पे आए तो उसको पूरा आर्टिकल पढ़े, उसको पढ़ने में मज़ा आना चाहिए। और देन वहीं से आप वहाँ पे इंटरलिंकिंग करके सेकेंड पेज को लिंक कीजिए, तो आपको ये SEO में हेल्प करेगा। तो ये जो मैं आपको पांच पॉइंट बताया, ये most important five ranking factors थे जिसको मैंने बताया, और इस पे आपको ज़्यादा अटेंशन पे करना है। तो ऐसा नहीं, अब इसका मतलब ये नहीं है कि बाकी के जो ranking factor है उसको आप छोड़ दीजिए कि वो तो हमारे लिए बेनिफिशियल है, नहीं मैं ये तो सिर्फ पांच बोल रहे हैं तो पांच को लेके हम आगे बढ़े, तो ये नहीं है। ये जो पांच है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये आपको ज़्यादा मदद करता है किस SEO करने में, आपके रैंकिंग को इम्प्रूव करने में। तो बाकी के भी जो ranking factor है उसके भी अपने अपने महत्व है, उसको भी कीजिए, लेकिन इस पे आप ज़्यादा अटेंशन पे कीजिए। तो दोस्तों होपफुली आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और मैंने कोशिश करी कि आपको जो most five important SEO ranking factors है, ठीक है, ऑन पेज का, वो आपको बताया है। तो इसको आप इम्प्लीमेंट कीजिए, ठीक है। अगर आपके माइंड में कुछ भी क्वेश्चंस है तो आप हमें कमेंट कीजिए, हम आपके क्वेरी का रिस्पॉन्स करेंगे। वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड सर्कल में भी शेयर कीजिए। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.